उत्तर प्रदेश में मुस्लिम वोट बैंक काफी अहम है। सूबे में मुस्लिम अक्सरियत वाली सीटों की भरमार है, लिहाजा यहाँ सभी पार्टियों की निगाहें इस वोट बैंक पर मरकूज रहती हैं। मगरबी उत्तर प्रदेश की ही मुस्लिम अक्सरियत वाली सीटों की अगर बात की जाए तो इनकी फेहरिस्त भी काफी लंबी है। इन सीटों पर बीजेपी को छोड़कर सभी पार्टियों ने मुस्लिम उम्मीदवार पर दांव लगाया था। वाज़ेह रहे कि यूपी असेंबली में इस बार मुसलमानों की नुमाइंदगी थोड़ी बढ़ी है। गुज़िश्ता इंतखाब के मुकाबले 10 मुस्लिम उम्मीदवार ज्यादा जीते हैं। फातेह मुस्लिम उम्मीदवारों की कुल तादाद 34 है। वाज़ेह रहे कि सभी फातेह मुस्लिम उम्मीदवार समाजवादी पार्टी इत्तेहाद ने उतारे थे। आइए आपको बताते हैं कि कौन कौन है फातेह उम्मीदवार और किस पार्टी से उन्होंने इंतखाब लड़ा था। शामली की थाना भवन सीट से इत्तेहाद के अशरफ अली जीते। कैराना से समाजवादी पार्टी के नाहिद हसन ने मृगांका सिंह को शिकस्त दी। मेरठ की किठौर सीट से एसपी के शाहिद मंजूर जीते। मेरठ शहर से समाजवादी पार्टी के रफीक अंसारी जीते। पटियाली से समाजवादी पार्टी की नादिरा सुल्तान जीती। अमरोहा से समाजवादी पार्टी उम्मीदवार महबूब अली ने जीत दर्ज की। सहारनपुर देहात से समाजवादी पार्टी उम्मीदवार आशु मलिक जीते। बेहट असेंबली हलके से उम्मीदवार उमर अली खान जीते। कानपुर कैंट से एसपी के रूमी हसन जीते। सीसामऊ से एसपी के इरफान सोलंकी जीते। यूपी के रामपुर से आजम खान को बड़ी जीत मिली है। सवार सीट से समाजवादी पार्टी के अब्दुल्ला आजम जीते। मऊ सदर से अब्बास अंसारी की जीत दर्ज हुई है। सिद्धार्थनगर के डुमरियागंज से समाजवादी पार्टी की सैयदा खातून ने जीत दर्ज की है। बलिया के सिकंदरपुर से समाजवादी पार्टी के मोहम्मद रिजवी जीते हैं। सुल्तानपुर की इसौली सीट से समाजवादी पार्टी के मोहम्मद ताहिर खान ने जीत दर्ज की है। बहराइच के मटेरा से समाजवादी पार्टी की मारिया शाह ने जीत दर्ज की है। गोपालपुर से नफीस अहमद समाजवादी पार्टी से जीते हैं। निजामाबाद से समाजवादी पार्टी के आलम बदी ने जीत दर्ज की है। मोहम्मदाबाद से सुहेब अंसारी उर्फ मन्नू अंसारी ने जीत दर्ज की है। लखनऊ वेस्ट से समाजवादी पार्टी के अरमान खान ने भी जीत दर्ज की है। समाजवादी पार्टी के मोहम्मद नासिर देही मुरादाबाद से जीते हैं। समाजवादी पार्टी के जियाउर रहमान कुंदरकी से जीते हैं। कांड से समाजवादी पार्टी के कमाल अख्तर जीते हैं। बिल्लारी से समाजवादी पार्टी के फहीम इरफान ने जीत दर्ज की है। बरेली के भोजीपुरा से समाजवादी पार्टी के शहजील इस्लाम ने जीत दर्ज की है। गोपालपुर से समाजवादी पार्टी के नफीस अहमद ने जीत दर्ज की है। समाजवादी पार्टी के नवाब जान को ठाकुर द्वारा से जीत हासिल हुई है। बिलारी से समाजवादी पार्टी के मोहम्मद फहीम इरफान ने जीत हासिल की है।
नजीबाबाद से समाजवादी पार्टी के तस्लीम अहमद जीते हैं। बहेड़ी से समाजवादी पार्टी के अताउर रहमान जीते हैं। भदोड़ी से समाजवादी पार्टी के जाहिद ने जीत दर्ज की है। वाज़ेह रहे कि अब तक के इंतखाब में सबसे ज्यादा अड़सठ मुस्लिम उम्मीदवार साल 2012 में मुंतखब हुए थे और अब 2022 में कुल 34 उम्मीदवारों ने फतेह हासिल की है। ब्यूरो इनपुट्स के साथ फरीना खान, Zee Salaam.
तो उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से बीजेपी ने शानदार जीत हासिल की है, दो सौ तिहत्तर सीटें बीजेपी इत्तेहाद ने हासिल की है। समाजवादी पार्टी और आरएलडी के साथ जो इत्तेहाद था, यानी कि समाजवादी पार्टी और उसके इत्तेहाद ने जो सीटें हासिल की उसकी तादाद 125 है। हालांकि मुस्लिम एमएलए की जो तादाद है वो इस बार जरूर बढ़ी है, चौंतीस हुए हैं टोटल मुस्लिम एमएलए इस बार जीत कर आए हैं। पिछली बार के मुकाबले 2017 के मुकाबले 10 एमएलए ज्यादा जीते हैं। लेकिन क्या महज मुसलमानों को राजनीति में या सियासत में हिस्सेदारी देकर उनका विकास किया जा सकता है, या फिर जिस तरीके से ये इल्जाम लगाया जाता है कि बीजेपी जो है वो मुस्लिम मुखालिफ है, अब प्रदेश के अंदर एक बार फिर से बीजेपी की सरकार है, तो क्या मुसलमानों के लिए विकास कार्य नहीं होंगे, तरक्की के काम नहीं होंगे? ये बड़ा सवाल उठता है। और इसके अलावा हिंदुस्तान का मुसलमान आखिर सोचता क्यों है? क्या वजह रही है कि तमाम जो सोशल इंजीनियरिंग की गई थी समाजवादी पार्टी के जरिए, चाहे वो MY factor हो या जाटलैंड के अंदर सेंधमारी करना हो, बीजेपी वोट काटना हो, लेकिन फिर भी यहां पर समाजवादी पार्टी को उतनी सीट्स मिलती नजर नहीं आई है। तो क्या हिंदुस्तान का मुसलमान अब विकास की राह पर चल पड़ा है? क्योंकि बीजेपी ने नारा बुलंद किया था, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, तो क्या ये उसी नारे का असर है? और सेंटर के अंदर तकरीबन सात साल से मोदी सरकार को आवाम देख रहा है। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश के अंदर इस बार का चुनाव सिर्फ कहा जा रहा है कि yogi जी के काम के ऊपर लड़ा गया है और आवाम ने आ, यूपी के सीएम के काम को देखकर उन्हें वोट दिया है। जाति मजहब का खेल इस बार नहीं चला है, ये तमाम चीजें कही जा रही।